Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Raj Technical Analysis. आज का डेट है 26 जून 2021। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू करने वाले हैं वो है irctc, Voltas और HUL। मेरी वीडियो पूरा देखा कीजिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलेगा जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करने वाला है। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर अगर आप वीडियो बनवाना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूँ। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी ये है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूँ और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूँ। इससे आपका जो प्रॉफिट है वो 80% होता है और आपको जो लॉस है वो 10 से 20% होता है, यानी कि आप ओवरऑल प्रॉफिट में ही रहते हैं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं आपको यहाँ पे हर Friday Saturday Saturday Sundays monthly preview बनाता हूँ, यानी कि पिछले महीने मैंने जिन भी शेयर के ऊपर वीडियो बनाए हैं उसका इस महीने प्रीव्यू बनाकर आपको फिर से उसके सपोर्ट और रेजिस्टेंस से अपडेट कराता हूँ। इससे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर है, रेगुलर व्यूअर है, अगर वो इन शेयर्स पर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उनको रेगुलर बेसिस पर इनके सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में भी जाके देख सकते हैं, वहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करते हैं आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू करने वाले हैं, बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए जहां पे मैंने पिछले महीने irctc, Voltas और HUL का मंथली प्रीव्यू बनाया था। अब irctc company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, 52 वीक लो, 52 वीक हाई, ये सारा इन्फॉर्मेशन आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे देख सकते हैं। irctc का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 22 मई 2021, तब इसकी क्लोजिंग थी 1862 रुपीज़। तब मैंने आपको इसका सपोर्ट दिया था 1600, सपोर्ट टू 1700, सपोर्ट थ्री 1800, रेजिस्टेंस वन 1900, रेजिस्टेंस टू 2000, रेजिस्टेंस थ्री था 2100। irctc आज के डेट पे यानी कि 26 जून 2021 को इसकी जो क्लोजिंग है वो है 2068.85। आपको इसका सपोर्ट है अभी के डेट पे 1800, सपोर्ट टू है 1900, सपोर्ट थ्री है 2000, रेजिस्टेंस वन है 2100, रेजिस्टेंस टू है 2200, रेजिस्टेंस थ्री मैं अभी ब्लैंक छोड़ रहा हूँ। अगर आप इसका इस महीने का हाईएस्ट देखेंगे तो ये है 2184.00 और इसका जो लोएस्ट है वो है 1867.40। अगर आप irctc के मेरे लास्ट दो वीडियो देखे रहते, जब ये 1900 आया था, 1900 से 1600 आया था और 1600 पे मैंने आपको बाई का सजेशन दिया था, तो आप सोचिए 1600 के लेवल से ये 2184 तक गया। आप अगर रेजिस्टेंस थ्री तक भी रुकते आपका कितना प्रॉफिट है। अगर मैं बोलूँ रेजिस्टेंस वन भी तब भी आप प्रॉफिट में है। इसके लिए मैं आपको बोलता हूँ जो एक स्ट्रैटेजी कि भाई सपोर्ट पे बाई करो, रेजिस्टेंस पे सेल करो, रेजिस्टेंस से ऊपर बढ़ रहा है तो भी आपको वेट करना है, प्रॉफिट बढ़ती जाएगी। बट रेजिस्टेंस अगर कम आए तो आपको सेल कर देना है और प्रॉफिट बुक करके निकलना है और वापस शेयर का इंतज़ार करना है कि कब वो शेयर्स आपके सपोर्ट लेवल पे मिले। मैंने हमेशा कहा है आप लोगों को कि आप इतने सारे शेयर है, आपको एक शेयर के पीछे भागने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप देखिए कौन से शेयर्स आपको सपोर्ट लेवल पे मिल रहे हैं, आप उस पर इन्वेस्ट कीजिए, ट्रेड कीजिए और प्रॉफिट रेगुलर बेसिस पे बुक किया कीजिए।
अब बात करते हैं दूसरे शेयर के बारे में जिसका नाम है Voltas. अब Voltas कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे देख सकते हैं। Voltas का मैंने वीडियो बनाया था 22 मई 2021, तब इसकी क्लोजिंग थी triple nine point eight five. तब मैंने आपको इसका सपोर्ट दिया था eight thirty five, support two nine hundred, support three nine fifty, resistance one one zero two five, resistance two eleven forty और रेजिस्टेंस थ्री मैंने ब्लैंक छोड़ा था। Voltas आज के डेट पे यानी कि छब्बीस जून दो हज़ार इक्कीस को इसकी जो क्लोजिंग है वो है one zero two nine point nine five. अभी के डेट पे इसका सपोर्ट है 920, सपोर्ट टू है 975, सपोर्ट थ्री है 1000, रेजिस्टेंस वन है 1040, रेजिस्टेंस टू है 1080 एंड रेजिस्टेंस थ्री है 1140। आप अगर Voltas का हाई देखेंगे तो यह है 1125 जो ऑलमोस्ट रेजिस्टेंस टू के पास है और इसका जो लोएस्ट है वो है 975.10। जो मैंने आपको Voltas का वीडियो अगर आप देख रहे हैं इस पर भी आपको कहाँ पे बाई करना है उसका सजेशन दिया है। इसके लिए मैं आपको लोगों को बोलता हूँ कि बाइक मेरी वीडियो पूरा देखा कीजिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो ही आप वो चीज़ समझ सकते हैं, वो एनालिसिस पकड़ सकते हैं। अब बात करते हैं HUL के बारे में। HUL कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन आप मेरे ऊपर दिए हुए लिंक पे देख सकते हैं। HUL का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 22 मई 2021, तब इसकी क्लोजिंग थी two three six two point two five. तब मैंने आपको इसका सपोर्ट दिया था two thousand two hundred, support two two thousand three hundred fifty, support three two thousand four hundred twenty, resistance one two thousand five hundred, resistance two two thousand six hundred fifteen, resistance three मैंने ब्लैंक छोड़ा था। HUL आज की डेट पे कहाँ पे two thousand four four eight point six five, यानी कि छब्बीस जून दो हज़ार इक्कीस को इसका जो क्लोजिंग है। सपोर्ट वन अगर आप देखेंगे तो यह है बाईस सौ रुपये, सेम दे रहा हूँ आपको। Support two two thousand three hundred fifty, support three two thousand four hundred twenty, resistance one two thousand five hundred, resistance two two thousand six hundred fifteen, resistance three मैं ब्लैंक छोड़ रहा हूँ। अगर आपका इसका भी हाईएस्ट देखेंगे तो यह है two five three three point nine five, but ये रेजिस्टेंस टू तक टच नहीं किया। बट अगर आप इसका लोएस्ट देखेंगे तो यह है टू थ्री वन नाइन जो ऑलमोस्ट सपोर्ट टू के पास तक गया है। तो हमेशा जो मैं आपको बताता हूँ, इतने मेरे मंथली प्रीव्यूज़ बनाने का रीज़न वही है कि जो भी नए सब्सक्राइबर आते हैं एक साल, दो साल, तीन साल के एक्सपीरियंस के साथ आप ये स्ट्रेटजी से कीजिए, या तो आप पेपर ट्रेडिंग से स्टार्ट कीजिए, आपको खुद पता चल जाएगा। जो मैं आपको ये स्ट्रेटजी बताता हूँ ये आपको कितना परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट दे सकता है। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूँ, सही सपोर्ट और रजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, फॉरवर्ड कीजिए, अपने फैमिली फ्रेंड्स पे फॉरवर्ड कीजिए, ताकि जो लोग भी शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं उन तक ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और आपका कोई भी डाउट है आप मेरे कमेंट बॉक्स पे भी पूछ सकते हैं, या ये मेरा ईमेल आईडी है Raj market analysis at the rate Gmail dot com, आप इस पर भी मेल करके डायरेक्ट पूछ सकते हैं। काफ़ी सब्सक्राइबर मेल करके पूछ रहे हैं और उनको उनके क्वेरी के रिप्लाई भी मैं दे रहा हूँ। Thank you so much, have a nice day.